हेलो दोस्तों, Mkn Academy के Youtube Channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं TRANSFARMER से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है वो ELECTRICIAN TRADE से संबंधित है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इसका पहला क्वेश्चन है, TRANSFARMER में प्राथमिक एवं द्वितीय कुंडलन के मध्य प्रतिरोध कितना होता है? यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER होता है उसमें जो प्राथमिक और जो द्वितीय कुंडलन होता है उसके मध्य जो प्रतिरोध है वो कितना होता है? तो दोस्तों उसका जो राइट आंसर वो होगा अनंत होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें TRANSFARMER में ब्रीदर पर प्रयुक्त किया जाने वाला रसायन कौन सा है? यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER होता है उसमें ब्रीदर पर किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा सिलिका जेल। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में ब्रीदर पर सिलिका जेल का जो प्रयोग है वो किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, TRANSFARMER का शक्ति गुणक किस पर निर्भर करता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा भार के शक्ति गुणक पर निर्भर करता है। यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER होता है उसका जो शक्ति गुणक है वह भार के शक्ति गुणक पर निर्भर करता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, TRANSFARMER का सबसे अधिक गर्म होने वाला भाग कौन सा है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा कुंडलियां। यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER है उसमें सबसे अधिक गर्म होने वाला जो भाग है वो कुंडलियां है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन है, यदि TRANSFARMER क्रोड लोह के स्थान पर ताम्र का बनाया जाए तब शून्य भार पर होने वाली हानियां कैसी होगी? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा भंवर धारा हानियां होगी। यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER क्रोड है वो लोहे के स्थान पर अगर तांबे का बनाया जाए तो उसका जो शून्य भार है उस पर होने वाली जो हानि है वह भंवर धारा हानि होगी। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छठा क्वेश्चन, समांतर प्रचालन हेतु त्रिकलीय ट्रांसफार्मरों के संयोजन की उचित व्यवस्था क्या होती है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा स्टार डेल्टा TRANSFARMER को डेल्टा स्टार TRANSFARMER के साथ में जोड़ा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों सातवां, TRANSFARMER क्रोड पटलित करने का उद्देश्य क्या होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा लो हानियां कम करना है। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में जो क्रोड पटलित करने का जो उद्देश्य है वह लो हानियां कम करना होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों आठवां, TRANSFARMER में लोह कोर का क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा प्रेरित फ्लक्स के लिए निम्न रिलक्टेंस का पथ उपलब्ध कराना होता है। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में जो लो कोर है वह प्रेरित फ्लक्स के लिए निम्न रिलक्टेंस का जो पथ है वो उपलब्ध कराती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नवा क्वेश्चन है, TRANSFARMER के कंजर्वेटर का क्या कार्य है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है तेल के प्रसार एवं संकुचन को समायोजित करना है। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में जो कंजर्वेटर होता है वह तेल के प्रसार और जो संकुचन है उसको क्या करता है, समायोजित करता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों दसवां, ऑटो TRANSFARMER में कितनी कुंडली होती है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा केवल एक कुंडली होती है। यानी कि दोस्तों जो ऑटो TRANSFARMER होता है उसमें केवल और केवल एक कुंडली होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER क्या परिवर्तित करता है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो है धारा एवं वोल्टेज। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER धारा और वोल्टेज को क्या करता है, परिवर्तित करता है।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों बारहवां, किस परीक्षण द्वारा TRANSFARMER का नियमन एवं दक्षता बिना भार दिए ज्ञात की जा सकती है? तो दोस्तों इसका जो आंसर वो होगा संपन्नर परीक्षण। यानी कि दोस्तों संपन्नर परीक्षण के द्वारा TRANSFARMER का जो नियमन है और जो दक्षता है वो बिना भार दिए ज्ञात की जा सकती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों तेरहवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER क्रोड का पदार्थ कौन होता है? यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER है उसका जो क्रोड है वो किस पदार्थ का बना हुआ होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा सिलिकॉन और स्टील, यानी कि दोनों का बना हुआ होता है। फिर अगला क्वेश्चन है, TRANSFARMER में लोड परिवर्तन के साथ परिवर्तन होने वाली हानियां कौन सी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा ताम्र हानियां। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में जो लोड परिवर्तन है उसके साथ में ताम्र हानियां परिवर्तित होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों पंद्रहवां, बी यू चोल्ज रिले का उपयोग किस में किया जाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा तेल कुलित TRANSFARMER में। यानी कि दोस्तों बी यू चोल्ज रिले का जो उपयोग है वह तेल कुलित TRANSFARMER में किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों सोलहवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER में किलोवोल्ट एम्पियर क्षमता बढ़ाने पर TRANSFARMER का आकार कैसा होगा? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा आकार बढ़ेगा। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में अगर किलोवोल्ट एम्पियर क्षमता बढ़ा दी जाए TRANSFARMER की तो जो TRANSFARMER का जो आकार है वो क्या हो जाएगा, वो बढ़ जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों सत्तरवां, TRANSFARMER का क्या कार्य है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा विद्युत ऊर्जा को समान अधिक अथवा कम वोल्टता पर रूपांतरण करता है। यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER है वह विद्युत ऊर्जा को समान व अधिक तथा कम वोल्टता पर क्या करता है, रूपांतरित करता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों अठारहवां, सप्लाई आवृत्ति बढ़ाने पर सबसे अधिक प्रभावित होने वाली हानियां कौन सी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा भंवर धारा हानि। यानी कि दोस्तों सप्लाई आवृत्ति को अगर TRANSFARMER में बढ़ा दिया जाता है तो उसमें सबसे अधिक जो हानि है वह भंवर धारा हानि होगी जो प्रभावित होगी। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों उन्नीसवां, शक्ति TRANSFARMER में क्या होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा नियमन वोल्टता कुंडली क्रोड के समीप होती है। यानी कि दोस्तों शक्ति TRANSFARMER में नियमन वोल्टता जो कुंडली है वो क्रोड के समीप लगी हुई होती है। फिर अगला क्वेश्चन है, TRANSFARMER में प्रयुक्त तेल का रंग कौन सा होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा पीला। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में जिस तेल का यानी कि ऑयल का प्रयोग किया जाता है वह जो है पीले रंग का होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों इक्कीसवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER में प्रतिघात की मात्रा निर्भर करती है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा शरण फ्लक्स पर। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में प्रतिघात की जो मात्रा है वह शरण फ्लक्स पर क्या करती है, निर्भर करती है। फिर अगला क्वेश्चन है, शून्य लोड पर TRANSFARMER में क्या हानियां होती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा केवल लो हानियां होती है। यानी कि दोस्तों शून्य लोड पर TRANSFARMER में जो है केवल और केवल लो हानि ही होगी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों तेईसवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER में शरण फ्लक्स पर कौन निर्भर करता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा भार धारा। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में शरण फ्लक्स पर जो है भार धारा निर्भर करती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, उच्च आवृत्ति TRANSFARMER में क्रोड का पदार्थ कौन सा है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा फेराइट। यानी कि दोस्तों उच्च आवृत्ति TRANSFARMER में जो क्रोड है वह फेराइट का बना हुआ होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों पच्चीसवां, एक स्टेप अप TRANSFARMER में क्या कम होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा धारा, यानी कि दोस्तों जो स्टेप अप TRANSFARMER होता है उसमें धारा कम होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छब्बीसवां क्वेश्चन है, उच्च क्षमता वाले TRANSFARMER प्राय किस स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा प्रत्यावर्तक पर, यानी कि दोस्तों जो उच्च क्षमता वाले TRANSFARMER है उन्हें प्रत्यावर्तक पर क्या है प्रयोग किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, TRANSFARMER पर शून्य भार परीक्षण करने का क्या उद्देश्य है? तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो होगा चुंबकन धारा एवं शून्य भार हानियां ज्ञात करना है, यानी कि दोस्तों TRANSFARMER पर शून्य भार परीक्षण के लिए जो है चुंबकन धारा और शून्य भार हानियां दोनों को क्या करता है ज्ञात करते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक स्टेप अप TRANSFARMER को किसकी भांति इस्तेमाल किया जा सकता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा स्टेप डाउन TRANSFARMER की भांति इस्तेमाल किया जा सकता है, यानी कि दोस्तों एक स्टेप अप TRANSFARMER को जो है स्टेप डाउन TRANSFARMER की भांति भी यानी कि उसके समान ही प्रयोग किया जा सकता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, TRANSFARMER में प्रयुक्त तेल कौन सा होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा खनिज तेल, यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में खनिज तेल का जो है प्रयोग किया जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शुष्क सिलिका जेल का रंग कैसा होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा नीला, यानी कि दोस्तों जो TRANSFARMER में शुष्क सिलिका जो जेल है उसका जो प्रयोग किया जाता है वह नीले रंग की होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, इकतीसवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER में ताम्र हानियां कहाँ होती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा कुंडली में, यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में ताम्र हानियां हमेशा कुंडली में ही होती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, TRANSFARMER में होने वाला शोर क्या कहलाता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा हमिंग, यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में जो शोर होता है वह हमिंग कहलाता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तैंतीसवां क्वेश्चन है, एक आदर्श TRANSFARMER से क्या होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा उच्च प्रतिरोध तथा शून्य प्रतिरोध होता है, यानी कि दोस्तों एक आदर्श TRANSFARMER जो होता है उसमें उच्च प्रतिरोध और शून्य प्रतिरोध दोनों ही होते हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चौंतीसवां क्वेश्चन है, एक TRANSFARMER में सेकेंडरी धारा शून्य है तो इसका क्या अर्थ है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा TRANSFARMER पर कोई प्रभाव नहीं है, यानी कि दोस्तों एक TRANSFARMER में अगर सेकेंडरी धारा शून्य है तो उसमें TRANSFARMER पर कोई प्रभाव दिखाई नहीं देता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नमी सोखने के पश्चात सिलिका जेल का रंग कैसा होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा हल्का गुलाबी रंग, यानी कि दोस्तों जो सिलिका जेल होती है TRANSFARMER में अगर वो नमी को सोख लेती है तो उसके बाद में उसका जो रंग है वो नीले से हल्का गुलाबी हो जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, छत्तीसवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER में ऋणात्मक वोल्टेज रेगुलेशन होने का क्या अर्थ है कि संयोजित बाहर का शक्ति गुणक कैसे है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा अग्रगामी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सैंतीसवां क्वेश्चन है, ऑटो TRANSFARMER तथा अन्य साधारण TRANSFARMER में मुख्य अंतर क्या होता है? तो दोस्तों इनमें जो मुख्य अंतर वो होता है लो हानियां, यानी कि इनका जो परिणाम है वो उनका अंतर होता है।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सैंतीसवां क्वेश्चन है, ऑटो TRANSFARMER तथा अन्य साधारण TRANSFARMER में मुख्य अंतर क्या है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा लो हानियों का परिणाम। यानी कि दोस्तों ऑटो TRANSFARMER तथा साधारण TRANSFARMER में जो है लो हानियों का जो परिणाम है वो मुख्य अंतर होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों अड़तीसवां, TRANSFARMER में प्राथमिक एवं द्वितीय कुंडलियों का युग्मन कौन होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो होगा चुंबकीय। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में प्राथमिक एवं द्वितीय कुंडलियों का जो युग्मन है वो चुंबकीय होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों उनचालीसवां क्वेश्चन है, दो कुंडली वाले TRANSFARMER में प्राइमरी तथा सेकेंडरी में प्रेरित वोल्टेज कैसा होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा समान कला में होता है। यानी कि दोस्तों दो कुंडली वाले TRANSFARMER में प्राइमरी तथा सेकेंडरी जो प्रेरित वोल्टेज है वह समान कला के समान होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, TRANSFARMER में उच्च नियमन का क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा शून्य लोड से पूर्ण लोड तक वोल्टता परिवर्तन न्यूनतम होता है। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में उच्च नियमन जो है वह शून्य लोड से पूर्ण लोड तक वोल्टता परिवर्तन न्यूनतम कहलाता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लघु परिपथ परीक्षण में लो हानियां नगण्य क्यों होती है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा TRANSFARMER में उत्पन्न फ्लक्स सामान्यतः उत्पन्न फ्लक्स का एक बहुत छोटा अंश होता है। यानी कि दोस्तों लघु परिपथ परीक्षण में लो हानियां जो है नगण्य इसलिए होती है क्योंकि TRANSFARMER में उत्पन्न फ्लक्स सामान्यतः उत्पन्न फ्लक्स का एक बहुत छोटा अंश होता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों बयालीसवां क्वेश्चन है, इसमें दोस्तों TRANSFARMER में ब्रीदर का क्या कार्य होता है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा वायु की नमी कम करना है। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में जो ब्रीदर होता है वह वायु की नमी को कम करता है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों तैंतालीसवां, TRANSFARMER में वोल्टेज स्थिर रखते हुए यदि आवृत्ति बढ़ाई जाए तब क्या होगा? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा भंवर धारा हानियां अपरिवर्तित रहेगी। यानी कि दोस्तों TRANSFARMER में वोल्टेज स्थिर रखते हुए अगर आवृत्ति को बढ़ाया जाए तो भंवर धारा हानियां क्या होगी, अपरिवर्तित रहेगी, यानी कि उनमें कोई परिवर्तन नहीं होगा। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों चौवालीसवां क्वेश्चन है, TRANSFARMER में फ्लक्स घनत्व बढ़ाने पर TRANSFARMER का आकार कैसा करना चाहिए? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर वो होगा TRANSFARMER का आकार छोटा करना चाहिए। यानी कि दोस्तों अगर TRANSFARMER में फ्लक्स घनत्व बढ़ा दिया जाए तो जो TRANSFARMER का आकार है उसे छोटा कर देना चाहिए। तो ये इसका राइट आंसर होगा। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चन थे वो TRANSFARMER से संबंधित क्वेश्चन थे और दोस्तों ये जो क्वेश्चन है वो ELECTRICIAN TRADE थ्योरी से संबंधित है। और अगर दोस्तों आपको इस तरह के और क्वेश्चन देखने हैं तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप एक बार कमेंट करके जरूर बताएँ। और उम्मीद है दोस्तों ये जो वीडियो है वो आपको काफी अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, दोस्तों चैनल को Subscribe करें और बेल Icon को दबाएं।